नमस्कार साथियों, मैं हूं अजय सी फाइनल Technical Naukri Wallah। दोस्तों, अगर आपने आईटीआई Diploma अथवा बीटेक किया हुआ है और सीआईटीएस कोर्स करने का इंतजार कर रहे थे तो आपके लिए खुशखबरी है और सीआईटीएस कोर्स करने के लिए शेड्यूल आ चुका है। ठीक है, सीआईटीएस कोर्स में जो एडमिशन होता है उसका बिल्कुल शेड्यूल आ चुका है। आपको किस तरह से ऑनलाइन करना है, कब आपका एडमिशन होगा, ठीक है, और कब आपको एनएसटीआई कॉलेज अलॉटेड होगा। सीआईटीएस क्या है अगर इसकी बात करें दोस्तों तो सीआईटीएस का full form craftsman instructor training scheme होता है। नॉर्मल जो स्कूल कॉलेज होते हैं उसमें आ, टीचर बनने के लिए हमें बीएड अथवा डीएलएड करना पड़ता है और जो बीएड कर लेते हैं उनको ट्रेंड टीचर कहा जाता है। ठीक है, कि ये जो टीचर है वो ट्रेंड है पढ़ाने के लिए। इसी प्रकार से आईटीआई कॉलेजों में इंस्ट्रक्टर बनने के लिए, ठीक है, प्रशिक्षक बनने के लिए आपको सीआईटीएस कोर्स अगर आप कर लेते हैं तो आप ट्रेंड इंस्ट्रक्टर कहे जाते हैं और जो सीआईटीएस कोर्स करते हैं उन्हें वेटेज भी दिया जाता है। रिसेंटली जो बिहार में आईटीआई इंस्ट्रक्टर की भर्ती चल रहा है उसमें भी सीआईटीएस वाले को 30% वेटेज दिया गया है। इसी प्रकार से हमारे पड़ोसी स्टेट की अगर बातें करें तो आपको झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ इत्यादि कई स्थानों पर सीआईटीएस को आईटीआई कॉलेज में इंस्ट्रक्टर बनने के लिए मैंडेटरी किया गया है। ठीक है, रिसेंटली जो भर्तियां आई हैं इन स्टेटों में वहां पे सीआईटीएस को अनिवार्य कर दिया गया है कि भाई जो सीआईटीएस कोर्स किए हैं वही आईटीआई कॉलेज में इंस्ट्रक्टर बन सकते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो सीआईटीएस कोर्स का बहुत ही स्कोप है। विशेष रूप से अगर आप आईटीआई कॉलेज में टीचिंग करवाना चाहते हैं, ठीक है, एज अ इंस्ट्रक्टर बनना चाहते हैं तो आपको सीआईटीएस कोर्स करना ही चाहिए। ये जो है एक साल का कोर्स है, ठीक है, और इस कोर्स को करने के लिए शेड्यूल आ चुका है। तो आज की वीडियो में हम आपको वही बताने वाले हैं कि इसमें किस तरह से आपको ऑनलाइन करना है, कब से कब तक डेट आया है और किस तरह से इसमें आपका एडमिशन लेना है, ठीक है, और अपना मनचाहा कॉलेज आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि सीआईटीएस जो है ये दो तरीके से होता है, ठीक है, या तो आप गवर्नमेंट कॉलेज से कर सकते हैं जिसको एनएसटीआई कहते हैं, या फिर आपको प्राइवेट कॉलेज से करना पड़ेगा जिसको आईटीओटी कहते हैं। तो आइए वीडियो में समझते हैं कि ये सारा चीज क्या है। दोस्तों ये जो है अपना ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, आप हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच सकते हैं सीआईटीएस एडमिशन के लिए। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर जैसे ही आप आएंगे निम्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पे तो यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। सीआईटीएस 2024 candidate registration will open from 15 जून 2024, ठीक है, 15 जून से आप इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे एडमिशन का शेड्यूल दिया हुआ है, इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का पीडीएफ आ जाएगा जहां एडमिशन का पूरा शेड्यूल दिया हुआ है। तो इस शेड्यूल को समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, ठीक है। सीआईटीएस जो है आपका, सीआईटीएस दो तरीका से कर सकते हैं। पहला तरीका है आपको गवर्नमेंट कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज जिसको हम लोग एनएसटीआई बोलते हैं, ठीक है। और ये जो एनएसटीआई है, नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, ये अपने देश में विभिन्न शहरों में है, जैसे कि आपका कोलकाता हो गया, एनएसटीआई कोलकाता, ठीक है, एनएसटीआई मुंबई और NSTI Hyderabad, NSTI Chennai, NSTI Kanpur, NSTI Dehradun. इस तरह से देश के अलग अलग शहर में जो है अपना एनएसटीआई कॉलेज है जो कि गवर्नमेंट कॉलेज का रहता है। दूसरा ऑप्शन आपके पास बच जाता है सीआईटीएस करने के लिए, ठीक है, प्राइवेट कॉलेज। तो ये प्राइवेट कॉलेज भी हर जगह अवेलेबल है, इसको हम लोग ITOT कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? ITOT। तो ITOT हम लोग प्राइवेट कॉलेज को बोलते हैं और एनएसटीआई गवर्नमेंट कॉलेज को बोलते हैं, ठीक है। तो इस दोनों आ, तरीके से आपको सीआईटीएस कोर्स करने के लिए इस शेड्यूल को फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि ये सीआईटीएस का एडमिशन का शेड्यूल है, चाहे वो आ, सरकारी कॉलेज है या फिर प्राइवेट कॉलेज है, सब इसी शेड्यूल को फॉलो करता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग सीआईटीएस जो है दो तरीके से कर सकते हैं। ये तो कॉलेज की बातें थी, और सीआईटीएस को करने के लिए यहाँ पे आपके पास दो मोड अवेलेबल है। पहला जो है आपका रेगुलर मोड में आप कर सकते हैं सीआईटीएस। रेगुलर मतलब एनएसटीआई या ITOT में जाके प्रेजेंट होके फिजिकली रूप से, ठीक है, रेगुलर मोड में कर सकते हैं सीआईटीएस। और दूसरा ऑप्शन आपके पास आ जाता है आरपीएल, ठीक है, आरपीएल मोड में भी आप सीआईटीएस कर सकते हैं। रेगुलर मोड में क्या होगा, आपको या तो एनएसटीआई या फिर किसी ITOT में जाके वहाँ रहना है, एक साल का कोर्स है और पढ़ाई करना है, ठीक है। आरपीएल मोड जो है ये सेकेंड ऑप्शन है। आरपीएल मोड को हम लोग डिस्टेंस भी कहते हैं, ठीक है। जैसे डिस्टेंस से कोई कोर्स करते हैं ना, उसी तरह से सीआईटीएस डिस्टेंस करने के लिए भी अवेलेबल है, जिसको हम लोग आरपीएल कहते हैं। परंतु इसमें कुछ टर्म एंड कंडीशन होता है कि आरपीएल से वही कर सकते हैं जिन्होंने भी तीन साल या तीन साल से अधिक जो है किसी गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज में पढ़ाए हैं, ठीक है, वहाँ अपनी सेवा दी है, तभी उनको ऑप्शन मिलता है आरपीएल से सीआईटीएस करने का। और चाहे वो आप आरपीएल से सीआईटीएस कीजिए या फिर रेगुलर मोड में कीजिए, दोनों का वैल्यू जो है आपको बराबर मिलेगा। रिसेंटली पिछले महीने जो है पटना हाई कोर्ट के द्वारा एक जजमेंट दी गई है आईटीआई इंस्ट्रक्टर भर्ती के संदर्भ में। कुछ लोग वहाँ पिटीशन दायर किए थे आरपीएल को लेके, तो पटना हाई कोर्ट ने जजमेंट दिया है कि आरपीएल को भी सीआईटीएस के इक्विवेलेंट माना जाएगा, आरपीएल वाले एजुकेशन को भी, और दोनों को समान वेटेज दिया जाएगा, ठीक है।
जो सुविधा या प्रेफरेंस CITS कैंडिडेट को, जो नॉर्मल कैंडिडेट है CITS वाले, उनको दिया जाएगा किसी भर्ती में, उतना ही प्रेफरेंस आरपीएल मोड वाले को भी दिया जाना है, ठीक है। इस तरह का जजमेंट आ चुका है। तो साथियों फाइनली जो है आप किसी भी प्रकार से कर सकते हैं, अगर आईटीआई में पढ़ा रहे तो आरपीएल मोड को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट बात करेंगे शेड्यूल का। तो यहाँ आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए, ठीक है, निमी पोर्टल पे आप कल से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। पंद्रह जून से पाँच जुलाई इसका है लास्ट डेट है। टोटल इक्कीस दिन का आपके पास समय है इस फॉर्म को भरने के लिए। नेक्स्ट है आपका जो है एडमिट कार्ड, जो एग्जाम होगा ऑनलाइन उसका एडमिट कार्ड डाउनलोड आप कर सकते हैं तेरह जुलाई से इक्कीस जुलाई, ठीक है। नौ दिन का आपके पास समय रहेगा। और इस एग्जाम को लेके, एडमिशन को लेके, CITS कोर्स को लेकर के आपका जो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम टेस्ट होने वाला है, AICET exam, ये आपको इक्कीस जुलाई को एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। और इसका रिजल्ट जो है अगला हफ्ता आपको 28 जुलाई 2024 को रिजल्ट भी मिल जाएगा निमी के वेबसाइट पर। इस तरह से आप अपना कटअप भी देख पाएंगे, ठीक है, 28 जुलाई को, क्योंकि प्रत्येक कॉलेज का अलग अलग कट ऑफ जाता है, ठीक है। तो रिजल्ट आने के बाद आपने क्या सेलेक्ट किया है, कौन सा कॉलेज में जाना चाहते हैं, तो प्रत्येक कॉलेज का आपको कट ऑफ भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है, ट्रेड वाइज आपको मिल जाएगा। और नेक्स्ट जो है एडमिशन का प्रोसेस, इसमें तीन राउंड में संपन्न होता है। तो फर्स्ट राउंड का जो काउंसलिंग है ऑनलाइन आपको 31 जुलाई 2024 से तीन अगस्त दो हज़ार तीन अगस्त दो हज़ार चौबीस तक आपको क्या करना है, फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग करना है ऑनलाइन, ठीक है। चार दिन का आपके पास समय मिल रहा है। इसके बाद जैसा आप काउंसलिंग करवा लेते हैं तो आपको किसी भी नज़दीकी एनएसटीआई कॉलेज में जाकर अपना डॉक्यूमेंट को फिजिकली रूप से वेरिफिकेशन करवाना है, ठीक है। तो फिजिकली अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप 5 अगस्त से 7 अगस्त को कर सकते हैं। तीन दिन का आपके पास समय रहेगा किसी भी नज़दीकी एनएसटीआई में दे करके। और वहां पे आप ऑप्शन चूज कर सकते हैं कि हम कि आप किस एनएसटीआई कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, क्योंकि कोई भी स्टूडेंट नज़दीकी कॉलेज चाहता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, फिजिकली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किसी भी नज़दीकी एनएसटीआई में जाके कर लेना है और वहाँ पे ऑप्शन भी चूज कर लेना है। तो इस तरह से आप जो भी ऑप्शन चूज करेंगे, ठीक है, ऑनलाइन ट्रांसफर राउंड आपको 8 अगस्त 2024 के अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है, कि आपका एडमिशन जो आपने चूज किया वहां आपको मिला या नहीं मिला, 8 अगस्त को आप देख पाएंगे। तो इस तरह से जो है आपका फर्स्ट राउंड का फाइनली जो मेरिट है 9 अगस्त 2024 को मिल जाएगा। आपको वहाँ पे श्योर कर दिया जाएगा कि आपने जो कॉलेज सेलेक्ट किया वो आपको मिला या नहीं मिला, या फिर कौन सा कॉलेज मिला है। तो वहाँ जाके आपको क्या करना है, आपका फाइनली वहाँ पे सिलेक्शन मिल जाता है, वहाँ जाके एडमिशन लेना है, ठीक है।
उसके लिए एक अलग डेट निर्धारित किया गया। फिर इसी तरह से सेकेंड राउंड का काउंसलिंग हो जाएगा, ठीक है, ग्यारह अगस्त से चौदह अगस्त। फिर आपका online physical document verification second round का करना है सोलह अगस्त से अठारह अगस्त तक। फिर आपको फाइनली जो है ट्रांसफर राउंड हो जाएगा उन्नीस अगस्त को, ठीक है। और बीस अगस्त को जो है आपका इक्कीस अगस्त को आपका सेकेंड राउंड का मेरिट मिल जाएगा आपके पास और आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है। इसी तरह से थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है तेईस अगस्त से छब्बीस अगस्त तक आप कर पाएंगे। अगर आपको फर्स्ट राउंड या सेकेंड राउंड में आपको मनचाहा कॉलेज नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आप थर्ड राउंड के काउंसलिंग में भाग ले पाएंगे। फिर थर्ड राउंड की काउंसलिंग के लिए फिजिकल वेरिफिकेशन अट्ठाईस अगस्त से तीस अगस्त तक होगा और फाइनली जो है आपको फिजिकली रूप से एडमिशन के लिए इंस्टीट्यूट में पहुंचना है, किसी भी एनएसटीआई या आईटीओटी जो भी आपको मिलेगा, चाहे वो फर्स्ट राउंड हो, सेकेंड राउंड हो या थर्ड राउंड हो, ठीक है। सेकेंड सितंबर 2024 को, दो सितंबर को वहां पे आपको प्रेजेंट हो जाना है, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो है तीन राउंड के बाद एक फाइनली आता है, जो भी सीट बच जाता है उसके लिए उसको स्पॉट राउंड कहते हैं, ठीक है। पहले आओ पहले पहले पाओ वाली बात होगी। तो सभी एनएसटीआई कॉलेज या आईटीओटी कॉलेज जिसमें भी सीट खाली बच जाएंगे जिस भी ट्रेड के लिए, तो उसका स्पॉट राउंड आपका तीन अगस्त 2024 और से चार अगस्त, दो दिन का समय रहेगा। जो भी वहाँ पहले पहुँचेंगे उनको एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है। और आपका CITS कोर्स का जो है सेशन शुरू हो जाता है पाँच सितंबर 2024 से आपका क्या होगा, सेशन जो है का स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इस तरह से दो सितंबर से आपका क्या होगा, एनएसटीआई या आईटीओटी कॉलेज में पढ़ाई लिखाई शुरू हो जाएगा, आपका एकेडमिक सेशन शुरू हो जाएगा। और ये सेशन आपको लास्ट करेगा तेईस जून 2025 को जाकर आपका सेशन लास्ट कर जाएगा, जिसमें पंद्रह दिन जो है हॉलीडे भी इंक्लूडेड है। और इस तरह से आपका CITS कोर्स जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट में आपको भाग लेना, ठीक है, तभी आपको इसमें पास करेंगे, तभी आपको CITS का सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा। तो ये जो एग्जाम आपका होगा जुलाई अगस्त 2025 के आसपास जो है आपका फाइनल एग्जाम हो जाएगा और इसका रिजल्ट जो है एक आध महीना बाद आ जाता है। तो इस तरह से आप CITS कोर्स करके सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं और आने वाले दिनों में आईटीआई कॉलेज में जो इंस्ट्रक्टर की भर्ती आता है उसमें वेटेज मिल सकता है आपको और अच्छा खासा फायदा मिल सकता है। तो इस तरह से ये CITS कोर्स की जानकारी था। तो दोस्तों किसी तरह का आपके मन में कन्फ्यूजन है तो आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, कमेंट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ के हमसे किसी तरह का सवाल है तो पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, thank you so much दोस्तों।